स्वागत है आप सभी का the radiant classes के यूट्यूब चैनल पर। मैं अभिनव आपका दिल से अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग एवरेज के आखिरी पार्ट को हम लोग डिस्कस करते हैं। शायद ये हमारा आखिरी पार्ट होगा, हमारा नहीं मतलब इस चैप्टर का आखिरी पार्ट होगा। चलिए आज हम लोग कुछ सवाल को देखते हैं, फिर कल से हम लोग न्यू टॉपिक को स्टार्ट कर देंगे। चलिए सबसे पहला सवाल हमारा क्या, और आज का भी टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला, बहुत मज़ेदार रहेगा। चलिए सबसे पहला सवाल ये है कि छह व्यक्तियों के समूह में से एक 80 केजी वाले व्यक्ति के स्थान पर दूसरा व्यक्ति आ जाने से इनके औसत भार में तीन केजी की कमी हो जाती है, तो नए भार, नए व्यक्ति का भार क्या होगा? सवाल को समझना है। छह आदमी था, एक आदमी चला गया और जो आदमी गया उसका भार क्या था? 80 केजी, उसके जगह पे एक दूसरा आ गया। समझना ध्यान से, छह था, एक गया, उसकी जगह पे एक दूसरा आ गया, मतलब संख्या पे कोई इफेक्ट पड़ा नहीं पड़ रहा है। पहले भी छह था, एक गया, दूसरे उसके जगह पे एक दूसरा आ गया, इसका मतलब संख्या पहले भी छह था, अभी भी छह है। लेकिन क्या हुआ ना, औसत में तीन केजी की कमी हो गई। भाई समझना, औसत में तीन केजी की क्या हो गई, कमी हो गई। इसका मतलब ये है अस्सी केजी वाला गया, ठीक है, और तीन केजी कमी हो गया। इसका मतलब हम ओवरऑल सम देखें, आदमी तो छह ही है, आदमी छह ही है, औसत में तीन की कमी हो गई। हम ये साइन लगाते हैं, माइनस तीन लगाते हैं, सिर्फ साइन दिखाने के लिए कमी हुआ है। हम क्या कहेंगे, सब मिला के छह या अठारह की कमी हो गई है। ध्यान से समझना क्या कह रहे हैं। छह आदमी था, एक गया एक आ गया, संख्या पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। औसत में क्या हुआ, तीन की कमी हो गई। इसका मतलब अगर हम सम की बात करें ना, योग की बात करें, तो अठारह की कमी हुई। मतलब यह है कि जो आदमी गया है वो अट्ठा सॉरी जो आदमी आया है वह अट्ठारह केजी कम वाला आ गया है। बस इसी बात को समझना है। ये माइनस अट्ठारह का मतलब ये है ना, जो आदमी गया है, सॉरी जो आदमी आया है वो अट्ठारह केजी कम वाला आ गया। किससे कम वाला? अस्सी केजी वाला गया है, इससे अठारह कम वाला आ गया है। दस में से आठ गया दो, सात में से एक चला गया छह। इसका मतलब ये बासठ केजी वाला आदमी आया। क्लियर है बातें कैसे बताएं? अगर दिक्कत है तो एक बार फिर से वीडियो को रिवाइंड करो, देखो I think समझ में आ जाएगा। चलिए फिर से एक सवाल लेते हैं, सेम सवाल आ जाएगा समझ में। क्या कह रहा है, छह व्यक्तियों के समूह में समूह में 45 केजी वाले व्यक्ति के स्थान पर दूसरा व्यक्ति आ जाने से इनके औसत भार में एक केजी की वृद्धि हो जाती है, तो नए नए व्यक्ति का भार क्या होगा समझना। छह व्यक्ति था, एक गया दूसरा आ गया, मतलब क्या हो, संख्या पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, लेकिन क्या हुआ, औसत पे इफेक्ट पड़ा। क्या इफेक्ट पड़ा, एक केजी की वृद्धि हो गई, तो प्लस एक। ओवरऑल निकालते छह गुना एक क्या आ गया, छह की क्या हो गई ना, सम में छह की वृद्धि। इसका मतलब क्या है कि जो आदमी गया है, जो आदमी गया है उससे छह ज्यादा वाला आ गया, बस यही समझना है। तो हम ये कह रहे गया था कितना वाला, पैंतालीस वाला, इससे छह ज्यादा वाला आ गया, पैंतालीस छह कितना हो गया, इसका मतलब इक्यावन केजी वाला आया। नया व्यक्ति का भार क्या है, तो इक्यावन केजी। क्लियर है, मतलब कमी वाला था तो माइनस कर दियो, ज्यादा आ गया तो प्लस कर दियो। क्लियर। चलिए फिर से एक सवाल देखते हैं।
एक कक्षा में, एक कक्षा में सोलह छात्रों की आयु में, सोलह छात्रों की आयु में एक वर्ष की औसत आयु में एक वर्ष की कमी हो जाती है जब इनमें से दो छात्र जिनकी आयु बारह और चौदह वर्ष है के स्थान पे दो छात्राओं को शामिल किया जाता है। दोनों छात्राओं की औसत आयु क्या? देखो सवाल वही है, सोलह बंदा था, सोलह छात्र था, दो छात्र गया उसकी जगह पे दो आ गया, इसका मतलब संख्या पे कोई इफेक्ट पड़ा क्या? नहीं, सोलह का सोलह ही है, लेकिन औसत पे इफेक्ट पड़ा। औसत में एक की कमी हुई, इसका मतलब औसत में एक की कमी हुई तो सम कितने में कम हो जाएगा? सोलह गुना माइनस से क्या कहेंगे? माइनस सोलह, मतलब सोलह की कमी होगी। जितना भी गया होगा उससे सोलह कम वाला आया होगा। देखते हैं गया है कौन कौन सा, बारह और चौदह वाला गया, मतलब टोटल कितना चला गया? छब्बीस वाला गया, ठीक है, छब्बीस गया, बारह और चौदह छब्बीस गया, उसमें से सोलह कम वाला आ गया, इसका मतलब कौन सा आ गया? छब्बीस में से सोलह माइनस करते दस वर्ष वाला आ गया। लेकिन इस दस वर्ष में दो दो लड़की है ना, इस दस वर्ष में क्या है तो दो लड़की है, क्योंकि दो गया था दो आ गया, तो इस दस वर्ष में दो लड़की है। पूछा उन दोनों का औसत निकालो, भाई इस दोनों का योग अगर दस मिला तो औसत दो, दस मिला तो औसत दो लड़की है, दो से भाग लगाते तो क्या पता उन दोनों छात्राओं का औसत क्या है, तो पांच वर्ष है। क्लियर, एकदम आसान सवाल। चलिए फिर से सेम वैसा ही सवाल है, वीडियो पॉज करो, इसको बनाओ, देखो बनता है कि नहीं बनता है। क्लियर, चलिए फिर भी हम इसको देखते हैं। आठ पुरुषों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है जब उनमें से दो की जगह एक, दो की उम्र इक्कीस और तेईस वर्ष, उनकी जगह दो नए पुरुष आते हैं, तो दो, दो नए पुरुष का औसत आयु क्या? सेम वही सवाल है। हम ये कह रहे हैं आठ पुरुष था, दो गया, उसकी जगह पे दो आ गया, इसका मतलब संख्या पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, आठ का आठ ही रहा, लेकिन औसत में क्या हुआ, दो बढ़ गया, औसत दो बढ़ गया, इसका मतलब सम कितना हो जाएगा, आठ दूना सोलह, सम भी क्या हो जाएगा, तो सम भी सोलह बढ़ जाएगा। किससे बढ़ जाएगा, जो गया उससे सोलह बढ़ जाएगा। गया कौन कौन सा, इक्कीस और तेईस वाला गया, इसका मतलब तीन एक चार और दो दो चार चौवालीस वाला गया है, और साथ ही साथ सोलह ज्यादा वाला आ गया है, तो प्लस सोलह कर लेते हैं, क्या मिल जाएगा, छह चार दस, चार एक पांच एक छह साठ, साठ वाला आ गया। उस साठ में दो पुरुष है ना, साठ में दो पुरुष है, इसी का औसत पूछा है, तो भाई योग साठ है, दो से भाग लगा देते हैं, मतलब जो दो नया पुरुष आया उसका औसत क्या है, तो तीस है वर्ष है। क्लियर है। चलिए विशेष अगर परेशानी हो रही है समझने में तो वीडियो रिमाइंड करके आप देख सकते हो, लेकिन कोई लफड़ा तो सवाल में है नहीं, बढ़ रहा है तो प्लस कर रहे हैं, कमी हो रहा है तो माइनस कर रहे हैं, बस यही चल रहा है। चलिए फिर से हम लोग सवाल देखते हैं, सेम ऐसा ही सवाल है या अलग है। अगर ऐसा सवाल हुआ तो आप लोग वीडियो पॉज करके उसको बनाओगे, ये नहीं कि डायरेक्ट देखते चलेंगे। जब तक आप एफर्ट नहीं लगाओगे ना तब तक कुछ नहीं होगा, सिर्फ मेरे बताने मात्र से कुछ नहीं होगा। हम कितना भी सौ सवाल बता दें, आप लोग एफर्ट जरूर लगाओ, सवाल को वीडियो पॉज कर करके बनाओ, फिर उसके बाद देखो क्या आपने सही बनाया या नहीं बनाया। चलिए अभी सवाल को देखते हैं, मैं I think वही सवाल है।
पंद्रह व्यक्तियों की औसत आयु में एक दशमलव छह वर्ष की वृद्धि हो जाती है जब उनमें से बयालीस वर्ष के एक व्यक्ति के स्थान पर एक नया व्यक्ति आ जाता है, तो नए व्यक्ति का भार क्या है? वही सवाल है सेम। पंद्रह व्यक्ति था, एक गया एक आ गया, संख्या पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, पंद्रह का पंद्रह ही, लेकिन औसत पे इफेक्ट पड़ा कितने की, एक दशमलव छह की वृद्धि हुई है, तो प्लस हुआ। चलो इसका पॉइंट उड़ाते देखते टोटल कितना बढ़ा, पांच से तीन बार में, पांच से दो बार में, दो से आठ बार में, इसका मतलब क्या पता अट्ठिया चौबीस की वृद्धि हुई है, इसका मतलब चौबीस ज्यादा वाला आ गया भाई, बयालीस गया चौबीस ज्यादा वाला आ गया, तो बयालीस और चौबीस कितना हो जाएगा छियासठ, एक ही आदमी गया एक ही आया, इसका मतलब छियासठ केजी वाला आया है। क्लियर है? चलिए फिर से देखते हैं। बारह लड़कों की औसत आयु एक वर्ष बढ़ जाती है यदि उनमें से दो लड़कों जिनकी आयु अट्ठाईस वर्ष और बत्तीस वर्ष है के स्थान पर समान आयु वाले दो लड़कियों को शामिल किया जाता है, तो एक लड़की की आयु क्या है? ध्यान से समझना है। सेम वही क्वेश्चन है, बारह लड़का था, उसमें दो लड़का गया, उसके जगह पे दो लड़की आ गई, संख्या पे कोई इफेक्ट पड़ा नहीं पड़ा, लेकिन औसत पे इफेक्ट पड़ा कि एक वर्ष बढ़ गया, तो प्लस एक, बारह गुना क्या पता चला कि भाई योग बारह बढ़ेगा। अब गया कौन कौन सा है, तो अट्ठाईस और बत्तीस वाला, इसका मतलब आठ और दो दस, तीन दो पांच एक छह, साठ वाला गया है और बारह ज्यादा वाला आ गया है, तो प्लस में आने का मतलब ज्यादा वाला आ गया, अगर कम माइनस में आने का मतलब क्या है, तो बारह कम वाला आ गया, तो यहाँ पे ज्यादा वाला आ गया, तो साठ प्लस बारह क्या कर लिए बहत्तर। उन दोनों लड़कियों की आयु कितनी है बहत्तर। सवाल में एक का पूछा है, क्या बोला है समान आयु वाले, दोनों की आयु समान है ना, बहत्तर वर्ष है, सब मिला के दोनों की आयु समान है, इसका मतलब क्या है एक छत्तीस साल की दूसरे भी छत्तीस साल की, तो लड़की की एक लड़की की आयु क्या है तो छत्तीस वर्ष है। क्लियर? चलिए अब टाइप चेंज हो रहा है, टाइप ये है पचास संख्या का औसत छत्तीस ज्ञात किया गया, बाद में पता चला कि संख्या अड़तालीस के स्थान पर तेईस ले ली गई है, तो सही औसत क्या होगा? ध्यान से समझना है, दोनों टाइप में अंतर है, इसको ये कह रहे हैं इस सवाल में पचास संख्याओं का पचास संख्याओं का औसत छत्तीस है, क्या हुआ उनमें से एक अड़तालीस के जगह पे क्या हुआ तो तेईस ले लिया, उसको लेना था नंबर अड़तालीस, नंबर लेना था अड़तालीस, लेकिन ले लिया तेईस, तो क्या पता चल रहा है भाई साहब ये कम लिया है, कितना कम लिया है, तो आठ में से तीन माइनस करते हैं पांच और चार में से दो माइनस करते हैं दो, पच्चीस, ये पच्चीस कम ही लिया है और ज्यादा लेना चाहिए था, पच्चीस कम ही लिया है, इसका मतलब क्या है औसत पच्चीस कम लेने का मतलब क्या है, इसको पच्चीस देना पड़ेगा ना, इसका मतलब पच्चीस अगर दे रहे हैं तो औसत भी तो बढ़ेगा ना, इस बात को समझो। अगर पच्चीस ये कम लिया है इसका मतलब इसको पच्चीस और देना है, पच्चीस देने का मतलब ये समझना है कि औसत बढ़ेगा, औसत बढ़ेगा भाई ये पच्चीस किस में बढ़ेगा तो पचासों संख्या में बढ़ेगा ना, ये पच्चीस अगर बढ़ाएंगे तो पचासों में बढ़ेगा, देख लेते हैं कितना बढ़ेगा, ये पच्चीस बढ़ेगा पचासों में, तो पच्चीस बटे पचास क्या पता चला एक बटे दो बढ़ेगा, मतलब जीरो दशमलव पांच बढ़ेगा। था औसत कितना छत्तीस, जीरो दशमलव पांच बढ़ा देते हैं, इसका मतलब सही औसत क्या हो जाएगा, छत्तीस दशमलव छत्तीस दशमलव पांच हो जाएगा। क्लियर है? चलिए फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगर परेशानी है तो फिर से वीडियो रिवाइंड करो, देख लो, I think समझ में आ जाएगा, कुछ सवाल में है नहीं। चालीस संख्याओं का औसत तीस है, सेम सवाल है, चालीस संख्याओं का औसत तीस है। बाद में क्या पता चला कि साठ के स्थान पर अस्सी ले लिया गया। भाई लेना था साठ, ले लिया अस्सी, ज्यादा ले लिया, फालतू का ये ले रहा है बीस। बात को समझना है, लेना था साठ ही, ले लिया अस्सी, बीस फालतू का ले लिया ना भाई, बीस आप एक्स्ट्रा क्यों लिए हो, आप बीस को हटाओ भाई, बीस हटेगा इसका मतलब क्या है, औसत कम होगा। बीस अगर हटता है तो बीस चालीसों के चालीस से हटेगा ना, जितना संख्या सबसे हटेगा ना, तो बीस अगर हट जाता है चालीसों से, इसका मतलब औसत कितना हट जाएगा, एक बटे दो, औसत जीरो दशमलव पाँच कम हो जाएगा। औसत था कितना, तीस था, जीरो दशमलव पाँच कम कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा, उनतीस दशमलव पाँच सही औसत होगा। क्लियर? हम लोग इस तरीका में मल्टीप्लाई करने से बच सकते हैं, अगर बातों को समझो तो मल्टीप्लाई करने से बहुत हद तक मल्टीप्लाई डिवाइड से बच सकते हैं। क्लियर है? चलिए फिर से एक ऐसा ही सवाल करते हैं। सोलह छात्रों का औसत अंक साठ पाया जाता है। बाद में पता चला कि एक छात्र का अंक सतासी के बदले पचपन और दूसरे छात्र का अंक तैतालीस के बदले संतावन लिख गया, तो सही औसत क्या सवाल वही है। सोलह छात्रों का औसत अंक कितना पाया गया, साठ, लेकिन गलती से देखते हैं, उसको लेना था सतासी, लेकिन वो गलती से पढ़ लिया पचपन, फिर दूसरे वाले में उसको लेना था तैतालीस, लेकिन वो लिख लिया संतावन। ये देखते हैं गलती से क्या लिया गया और सही क्या लेना था। भाई इसको लेना था कितना, आठ सात तीन दस, आठ चार बारह एक तेरह, इसको चाहिए था एक सौ तीस, लेकिन ये ले कितना लिया, सात पांच बारह, पांच पांच दस एक ग्यारह, ठीक है। इसको तो हम ये कह रहे हैं इसको लेना था 130, लेकिन ये ले कितना लिया, 112 ले लिया। इसका मतलब क्या भाई साहब, ये 18 कम लिया है ना, 130 लेना था लेकिन ये 112 ही लिया, 18 कम लिया। भाई कम क्यों लिया, इसको दो अठारह, अठारह कम क्यों लिया, इसको देना पड़ेगा अठारह। देने का मतलब है औसत बढ़ेगा। अठारह अगर दे रहा है तो अठारह सबको, सोलहों को अठारह अठारह देगा ना, तो क्या हो जाएगा, दो से नौ बार में, दो से आठ बार में, क्या पता नौ बटे आठ का मतलब एक दो पाँच, एक दशमलव एक दो पाँच औसत क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। औसत था कितना, साठ, और एक हो जाएगा इकसठ दशमलव एक दो पाँच हो जाएगा नया औसत। यही बात को समझ के इस बात को समझना है कि इसको अठारह कम मिला, भाई आप कम क्यों दे रहे हो, आपको तो नंबर और देना है ना, नंबर देने का मतलब औसत बढ़ना। अगर यहाँ पे नंबर कम लिया गया था, फालतू का अगर लिया गया होता, उस नंबर को हमें माइनस करना होता, माइनस करने का मतलब औसत कम होना होता है। क्लियर है? चलिए एक और सवाल देखते हैं। इसको आप लोग वीडियो पॉज करो, अगर समझ में आ गया तो इसको बनाओ, अगर समझने में परेशानी तो वीडियो रिवाइंड करके देखो। क्लियर? चलिए छह छात्रों का औसत अंक चालीस है, लिखते जाते हैं। छह छात्रों का औसत अंक क्या है तो चालीस है। क्या हुआ, चौवन के स्थान पर, चौवन के स्थान पर बयालीस लिया गया और उसके बाद एक पचास के स्थान पर क्या लिया गया, चौहत्तर लिया गया। देखते ओवरऑल इसको लेना कितना था, एक सौ चार, लेकिन ये लिया कितना, सत्तर गया एक सौ सोलह, लेना था एक सौ चार लेकिन ये ले लिया एक सौ सोलह, मतलब कितना ज्यादा ले लिया ये भाई साहब, बारह फालतू का ले रखे, बारह ज्यादा ले लिया भाई, ज्यादा लेने का मतलब बारह तो हटाना पड़ेगा, हटाने का मतलब औसत कम करना पड़ेगा। ये बारह हटाएगा किसमें, तो ये छह संख्या में बारह हटाएगा, टोटल संख्या से बार बार भाग लगा रहे हैं, इसका मतलब कितना हटाना पड़ेगा, औसत में दो हटाना पड़ेगा। चालीस था, दो हट जाएगा तो औसत कितना हो जाएगा, सही औसत हो जाएगा अड़तीस। इस तरीके से हम लोग मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करने से बच सकते हैं। क्लियर। चलिए अब आते हैं फिर से, अब सवाल के अब टाइप चेंज हो चुका है। कह रहा है तीन संख्या में पहला दूसरे से दोगुना तथा तीसरे से आधा है, यदि तीन संख्या का औसत छप्पन है तो पहले और तीसरे का अंतर क्या होगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टाइप में से एक ये टाइप बनता है। सवाल को सही तरीके से देखना है। तीन संख्या है, एक है, दो है और तीन है, तीनों का रिलेशन हम लोग फिट कर लेते हैं, फिर सवाल में कुछ नहीं बचेगा। क्या कह रहा है, पहला दूसरे से दुगुना है, भाई ये जो पहला है ना दूसरे से दुगुना है, दूसरे को अगर एक मान लेते हैं तो पहला क्या हो जाएगा, दो गुना हो गया। क्लियर है। तथा तीसरे से आधा, तीसरे से आधा कौन है, यही पहले की ही बात कर रहा है, ये पहला का ही बात करें, ये जो पहला है ना तीसरे का आधा है, तो पहला तो दो है, तीसरे को कितना माने जो आधा हो जाएगा, तो हम कह रहे हैं तीसरे को हम लोग चार मानते हैं ना, तो इसका आधा ही हो जाएगा। तीनों संख्या दो एक चार मिल गया। अब क्या औसत छप्पन है, भाई साहब अगर औसत छप्पन है तो सम योग निकालने के लिए क्या करते हैं, औसत में संख्या तीन है ना, तीन संख्या है तो तीन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सम मिल जाएगा, योग मिल जाएगा छप्पन गुना तीन। और यहाँ से योग अगर देखें तो तीनों का योग कितना, चार एक पाँच, पाँच दो सात, यहाँ से योग है सात का, और सवाल से हमारा योग बन गया छप्पन गुना तीन का। छप्पन औसत था और तीन संख्या है तो छप्पन गुना तीन करने पे योग मिलता है ना, सम मिलता है। चलिए तो एक किसके बराबर हो जाएगा, आठ से तीस छप्पन, एक बराबर है चौबीस के। तो हमसे क्या पूछा, पहले और तीसरे का अंतर, पहले और तीसरे का अंतर कितना है, पहले और तीसरे का अंतर चार में से दो माइनस होगा, पहले और तीसरे का अंतर है दो का, एक बराबर चौबीस के, तो दो किसके बराबर, अड़तालीस के बराबर। आसानी से सवाल सॉल्व हो गया। चलिए इस टाइप को तो अच्छे से समझ कर रखना, ये अक्सर आपको मिलता रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट में से ये टाइप बन जाता है। चलिए फिर से कुछ सवाल और देखते हैं, दो तीन सवाल और हैं। चलिए अब सवाल क्या है, एक छात्र होस्ट एक एक हॉस्टल में छत्तीस छात्र हैं, नौ छात्र और आ जाता है तो मेस का प्रतिदिन का कुल खर्च पैंतालीस रुपये बढ़ जाता है, जबकि प्रति छात्र दो रुपये कम हो जाता है, तो मेस का प्रारंभ का कुल खर्चा क्या है। सवाल को सही तरीके से समझना, इसमें भी हम कैलकुलेशन से बचा सकते हैं। क्या है ना, एक हॉस्टल में छत्तीस छात्र है ना, उन सब का क्या औसत है पता है नहीं है ना, हम ये कह रहे हैं छत्तीसों का औसत एक्स है, छत्तीसों का औसत एक्स है। अब क्या हुआ, नौ और आ गया, छत्तीस था, नौ और आ गया तो कितना हो गया, पैंतालीस हो गया ना। तो औसत में क्या हुआ था, ये देखिए, ये तो कुल खर्च पैंतालीस हुआ, औसत में दो बढ़ा। प्रति छात्र का मतलब क्या, औसत दो कम हुआ। प्रति छात्र का मतलब है औसत की बात कर रहा है, दो कम हो गया, एक्स था, दो कम हो गया। क्लियर है। अब ये टोटल खर्चा पैंतालीस बढ़ा है, ध्यान से समझना, हम ये कह रहे हैं एक ऐसा आप लोग पढ़ रखे, यहाँ पे औसत में दो की कमी हुआ, यहाँ पे संख्या में नौ बढ़ा। याद है क्या बताए थे, इसको इससे मल्टीप्लाई करने को, इस नंबर को इससे मल्टीप्लाई करने को। क्लियर है। तो छत्तीस को अगर दो से मल्टीप्लाई करते तो माइनस बहत्तर, फिर प्लस नौ को इस दोनों से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो नाइन एक्स और माइनस एटीन इक्वल टू पैंतालीस। क्या हो रहा है, पैंतालीस बढ़ रहा है तो प्लस पैंतालीस रखेंगे, पैंतालीस घट रहा होता है तो यहाँ पे माइनस पैंतालीस रखते हैं। इस बात को ध्यान में रखना है। क्लियर। चलिए सॉल्व कर लेते हैं, क्या हो जाएगा ये बहत्तर और अठारह हो जाता है कितना, <clears throat> नब्बे, नब्बे हो गया, और नब्बे को उधर भेज दे, माइनस नब्बे उधर जाके प्लस नब्बे हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा नब्बे और ये पैंतालीस एक सौ पैंतीस, नौ से कट जाएगा पंद्रह बार में, एक्स बराबर क्या मिल गया पंद्रह। एक्स पंद्रह हमसे क्या पूछा, प्रारंभ का कुल खर्च क्या था। तो प्रारंभ का कुल खर्च का मतलब क्या है, छत्तीस छात्र हैं और हर एक पर पंद्रह खर्च हो रहा है, तो कुल खर्चा क्या हो जाएगा छत्तीस और हर एक पे पंद्रह खर्च हो, पंद्रह छक्के नब्बे का जीरो बाकी नौ, पंद्रह तिया पैंतालीस और पैंतालीस नौ कितना हो जाता है तो पैंतालीस नौ चौवन। प्रारंभ में कितना खर्च होता था तो पाँच सौ चालीस खर्च होता था। क्लियर। चलिए सेम एक ऐसा सवाल है, आप लोग इसको बना सकते हो, ट्राई कर सकते हो, बाकी उसके बाद आप आप देख लो सही बन रहा है कि नहीं बन रहा है। एक छात्रावास में चालीस छात्र हैं, यदि दस छात्र छात्रावास छोड़ दें तो मेस का प्रतिदिन का कुल खर्चा साठ कम हो जाता है, तो मेस का प्रारंभ का कुल खर्चा क्या है, साठ कम हो जाता है। नहीं, I think इस सवाल में, इस सवाल में औसत यहाँ पे छूट गया है, औसत छूट गया, हम इसको एक बार देख लेते हैं। चलिए इसको हम सही कर दिए। सवाल क्या है, एक छात्रावास में चालीस छात्र हैं, यदि दस छात्र छात्रावास छोड़ दे तो मेस का प्रतिदिन का कुल खर्चा साठ रुपए कम हो जाता है और प्रति छात्र औसत एक बढ़ जाता है, और प्रति छात्र औसत एक बढ़ जाता है, तो प्रारंभ का कुल खर्चा क्या। देखो हम ये कह रहे हैं प्रारंभ में चालीस छात्र था, उन सब का औसत क्या था मालूम है? नहीं मालूम है। दस छात्र निकल गया तो बचा कितना, तीस छात्र। तो औसत में क्या हुआ, प्रति छात्र औसत एक बढ़ जाता है, ये नहीं कि ये साठ कर लेना, प्रति छात्र औसत मतलब एवरेज होता है। ये क्या कह दिया, एक बढ़ गया, एक्स प्लस वन हो गया। अब देखते हैं औसत एक बढ़ा, संख्या दस कम हुआ, क्या बताए इस चालीस का मल्टीप्लाई एक से और इसका मल्टीप्लाई से, चालीस प्लस एक मल्टीप्लाई हो जाएगा तो चालीस माइनस दस को एक्स से मल्टीप्लाई माइनस दस एक्स और माइनस दस को एक से मल्टीप्लाई तो माइनस दस इक्वल टू क्या बताए थे, साठ रुपए कम हो जाता है तो यहाँ क्या रखना पड़ेगा, माइनस साठ रखना पड़ेगा। क्लियर। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। चालीस में से दस माइनस हो जाएगा तीस, तीस उधर भेज दे माइनस तीस, माइनस तीस, माइनस साठ, माइनस नब्बे, और यहाँ भी माइनस उधर भी माइनस, खत्म हो गया तो दस एक्स बराबर मिला नब्बे, तो एक्स बराबर मिल गया नौ। एक्स बराबर नौ मिला। कह रहा है प्रारंभ में कुल खर्च कितना होता, चालीस बंदा था, हर एक पे कितना खर्चा हो रहा है तो नौ खर्च हो रहा है, तो क्या पता चला नौ चौके छत्तीस रुपए खर्च हो रहा था प्रारंभ में। क्लियर। चलिए बाद का पूछा जाए तो साठ कम कर लेंगे, बाद का अगर पूछा जाता है नॉर्मल, अगर अगर पूछा जाता है तो साठ कम कर लेते। चलिए एक सवाल ये क्या है, पहले पांच महीने के लिए एक आदमी का औसत खर्च बारह सौ है, अगले सात महीने के लिए तेरह सौ है। यदि वह उस वर्ष उनतीस सौ रुपए का बचत करता है तो उसकी मासिक औसत आय क्या? ध्यान से सवाल ना, एक ऐसे ही सवाल में टेम्परेचर वाला सवाल आता है, तीन दिन का तापमान ये, औसत तापमान ये है, अगले तीन दिन का ये है, और ये वाला सवाल दोनों सेम है, दोनों इसी तरीके का है, ठीक है। तो ये हम बता देते हैं, उस पर आप लोग काम कर सकते हो। इसको हम दो तरीका बता रहे हैं, क्लियर है। चलिए एक हम सिंपल बेसिक बात कर रहे हैं, पांच महीने का औसत खर्च कितना है, बारह सौ है ना। हम ये कह रहे हैं पांच महीने का औसत खर्च बारह है, तो हम ये निकालते बारह सौ है, तो भाई उस महीने में पांचों महीने में टोटल कितने खर्च हुआ, सम निकालने के, योग निकालने के लिए संख्या औसत को गुना करते हम ये कहेंगे पांच महीने में बारह चौके साथ छह हजार रुपये खर्च हुआ। अगले सात महीने में, अगले सात महीने में कितना खर्च हो रहा है, तेरह, तेरह सौ। हम ये कहिए सात महीने में औसत खर्च तेरह सौ है, तो हम क्या कहेंगे तेरह सते कितना हो जाएगा, इक्यानवे सौ और हो गया। ये टोटल खर्च उनतीस सौ बचा रहा है। हम ये कहें सब मिला के ये कमाया कितना होगा, तो जीरो जीरो नौ एक दस का जीरो, बाकी एक हो जाएगा, नौ छः पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह एक अठारह, अठारह हजार रुपये टोटल उसका एक साल का आय होगा। तो हमसे पूछा इसका औसत आय बताओ, औसत मासिक आय बताओ, तो भाई अठारह हजार रुपये कितने दिन में कमाया, पंद्रह बारह महीने में, तो बारह से भाग लगा देते हैं। औसत निकालने के कहते हैं योग में संख्या से भाग लगाते हैं, अठारह हजार इसी सब मिला के कमाया कितने दिन में, तो बारह महीने में कमाया। इसको भाग लगाते क्या मिल जाएगा, पंद्रह सौ रुपए इसका क्या हो जाएगा, तो औसत मासिक आय था। टेम्परेचर वाला भी सवाल आएगा, इसी तरीके से मल्टीप्लाई करके काम कर सकते हैं। इसका एक और तरीका बताते हैं, बहुत ही जबरदस्त तरीका होगा अगर आपको समझ में आए तो, लेकिन हम कोशिश करते हैं उसको समझाने का। हम ये क्या कह रहे हैं कि अगर उसको समझते तो मल्टीप्लाई करने से बच सकते हैं। हम ये कह रहे हैं कि पांच महीने का औसत खर्च है कितना, तो आप कहोगे पांच महीने का औसत खर्च बारह सौ है। हम कहेंगे सात महीने का, अगले सात महीने का औसत खर्च क्या है, तेरह सौ रुपए। क्लियर। हम ये कहें भाई साहब पांच महीने का औसत खर्च बारह सौ है, अगले सात महीने का तेरह सौ है, अगर ये भी बारह सौ ही होता, हम ये कह रहे हैं अगर इस सात महीने का भी औसत खर्च बारह सौ ही होता, इसका मतलब इसमें हर एक महीने सौ सौ बचाता या नहीं बचाता। अगर हम ये कहें यहां पर तेरह सौ ना होके बारह सौ ही होता, बारह सौ ही होता, तो इसका मतलब ये सौ सौ बचाता या नहीं बचाता? आप कहते हैं हाँ बिल्कुल बचाता। क्लियर है। तो हम ये कह रहे हैं एक महीने में सौ बचा रहा है तो सात महीने में कितना बचा लिया होता, सात सौ बचा लिया होता। भाई साहब पहले से ये उनतीस सौ बचा रहा था, सात सौ ये और बचा लेता, इसका मतलब ये छत्तीस सौ बचा लेता। कितने दिन में, बारह महीने में। बारह महीने में ये छत्तीस सौ बचाता तो एक महीने में कितने बचाता, बारह या छत्तीस, तीन सौ बचाता या नहीं बचाता। हम ये कह रहे हैं कि ये बारह महीने में, इसको लिखने की जरूरत नहीं थी, ये सब ऑरली होता। बारह महीने में छत्तीस सौ बचा रहा है तो एक महीने में कितने बचाता, तीन सौ बचाता ना, मतलब औसत बचत इसका तीन सौ।
भाई साहब ये खर्च कर रहा था 1200, औसत खर्च, इसको भी इसको भी 1200 तो बना दिए थे ना, औसत 1200 खर्च कर रहा था और 300 बचा रहा था। खर्च और बचत को हम लोग जोड़ दे तो क्या मिलता है, उसका आय मिलता है। 1200 खर्च कर रहा था, 300 बचा, इसका मतलब औसत खर्च कितना, तो 1500 रुपये। इस तरीके से हम लोग मल्टीप्लाई करने से, गंदा गंदा सा मल्टीप्लाई करने से हम लोग बच सकते हैं। क्लियर है? चलिए, और टेम्परेचर वाला सवाल आए तो आप इस पर काम कर सकते हो सही तरीके से, वो भी आसानी होगा इसी तरीके से मल्टीप्लाई करके, या ऐसे काम करना चाहो तो इस पर भी हो सकता है। क्लियर है? चलिए, विशेष अगर आप लोगों को फिर भी किसी भी सवाल में अगर दिक्कत हो तो लिंक में आ, क्या है ना, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, उस पर आप लोग क्वेश्चन को आ, सेंड कर सकते हो, हम बनाकर भेज सकते हैं। क्लियर है? चलिए, तो विशेष आज के लिए इतना रहने देते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक, नए नए टॉपिक के साथ। चलिए, धन्यवाद।